Hello guys, as soon as I become a quasi sage, I was summoned by the Empress के एपिसोड 41 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैंने उस पर एक न्यू मांगा स्टार्ट करी है जिसका नाम है rebirth of the strongest sword god, और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेकआउट करना मत भूलिएगा। और इसी के साथ अब चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है अपना हीरो वहाँ पर लियो वेई को बताने के बाद में कैपिटल सिटी को छोड़ देता है और हमें दिखाया जाता है अपना हीरो भटकता हुआ पहाड़ों की गहराइयों में आ जाता है, जैसा कि उसको गहराइयां पसंद है। जब वो आ रहा होता तो दिखाया जाता है उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी होती है। वो अपने घोड़े के ऊपर बस ऐसे ही लदा होता है और उसका घोड़ा टुकुर टुकुर चल के आगे की तरफ आ रहा होता है। अपना हीरो लिनके वहाँ बिना किसी खाने पीने और सबसे मेन चीज कोई भी उसके पास लड़की नहीं है, जिस कारण से उसकी हालत और खराब हो चुकी होती है। और तभी वो उसी हालात में बोलता है, मैं सच में बहुत लापरवाह था, इतने ढेर सारे पहाड़ों के बीच में वो गेट कहाँ गया और मुझे यहाँ पर तो बालों का एक कतरा भी नहीं मिल रहा है और अब मुझे नहीं मालूम, और मैं एक औरत की यिन एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, अगर मुझे पता होता तो मैं बाहर नहीं आता। अपना हीरो वहाँ पर अपने घोड़े के ऊपर इस तरह से बड़बड़ाता हुआ आगे बढ़ रहा होता है। तभी हमें दिखाते हैं एक टीले के पीछे से एक शैडो को, जो वहाँ पर अपने हीरो की बात सुनकर उससे कहती है, मिस्टर लिन बहुत खूबसूरत और खुश हैं। उस शैडो की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उस तरफ देखता है और तभी जब वो देखता है तो वहाँ पर सीनियर सिस्टर होती है और वो अपने हीरो की तरफ देख के स्माइल करते हुए कहती है, वर्जिन सेट के डिसाइपल आपकी तलाश में लगभग पागल हो रहे हैं, क्या आप सच में पहाड़ों में घूमने निकले हैं? और ये कहने के बाद में वो तुरंत अपने हीरो के पास आती है और उसकी तरफ अपना फिस्ट आगे बढ़ा रही होती है उसको घूसा मारने के लिए, जिसको देखते हुए अपना हीरो शॉक्ड होते हुए कहता है, हाँ ये आप नहीं कर सकती, ऐसा क्यों कर रही हो तुम? और तभी दोस्तों हमको दिखाया जाता है जो सीनियर सिस्टर की एनर्जी होती है इतनी ज्यादा होती है वहाँ पर कि अपना हीरो उड़ता हुआ उसकी एनर्जी के कारण जो उसकी फिस्ट उसने मारी होती है सीधे पीछे की तरफ जाकर एक पहाड़ के टीले से टकरा जाता है। और फिर हमें दिखाया जाता है अपना हीरो सीधे वहां पर टकराने के साथ में एकदम चिपक जाता है और उसके इम्पैक्ट के कारण उस पहाड़ में बहुत ज्यादा दरार पड़ जाती है। और उसको मारने के बाद में जो सीनियर सिस्टर होती हैं वो अपने हीरो की तरफ गुस्साते हुए आगे बढ़ रही होती हैं और तभी अपने हीरो से कहती हैं, तुम चोर जिसने मेरी वर्जिनिटी को बर्बाद कर दिया, क्या तुम्हें मरने का कोई रास्ता मिल गया है? सीनियर सिस्टर की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पर धीरे से उठते हुए उससे कहता है, मुझे लगता है कि कौन दोषी है और कौन दोषी नहीं है, ये तो बस आपकी सोच पर टिका हुआ है कि आप किस तरह से सोचा करती हैं। और ये कहने के साथ में अपने हीरो का ठरकपन दोस्तों फिर से जाग जाता है और उसकी तरफ देखकर राल चुवाते हुए कहता है, वैसे भी आपको उस समय जहर दिया गया था और आपका शरीर इतना मजबूत था कि मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सका, जिस कारण से कि मेरे को आप तीनों को मिला के तीन सौ राउंड करने पड़े और मेरी इतनी मेहनत का तुम लोग ये सिला दे रहे हो। <laughs> उसकी ये बात सुनने के बाद में जो सीनियर सिस्टर होती हैं वो बहुत ज्यादा गुस्सा जाती है और तभी वहाँ पर जंप लगाते हुए अपने हीरो की तरफ अपनी लात से अटैक करते हुए कहती है, तुम बेशरम चुप हो जाओ, तुम मेरी वर्जिनिटी को छीनने के बाद में इतने मासूम कैसे बन सकते हो। और ये कहते हुए वो अपने हीरो के ऊपर अटैक कर देती है, जिसके इम्पैक्ट के कारण अपना हीरो जिस चट्टान के पीछे खड़ा होता है दोस्तों, वो चट्टान पूरी वहाँ पर टुकड़े टुकड़े हो जाती है। लेकिन हमें दिखाया जाता है अपना हीरो अपनी स्पीड को यूज करते हुए सीनियर सिस्टर के अटैक से बचता हुआ उसके पीछे आ जाता है और उसके पास आकर उसकी कमर को अपनी तरफ घसीटता है। जैसा कि हमको मालूम है कि अपना हीरो एक नंबर का ठरकी है, वो किसी भी लड़की को देखने के बाद में अपने ऊपर काबू नहीं कर पाता, तो इसी कारण से वो तुरंत उसके पीछे आकर उसको अपने बाहों में भर लेता है, उसके कस के चिपक जाता है। जिस चीज को फील करने के बाद में जो सीनियर सिस्टर होती है वो ब्लश करने लगती है, वो शॉक्ड हो जाती है। और फिर अपना हीरो वहाँ पर अपने ठरकपन का लेवल और बढ़ाते हुए उसके कान के पास चला जाता है और उसे धीरे से कहता है, क्या तुम जानती हो उस दिन के बाद से मैं हर समय बस तुम्हारे बारे में सोचता हूँ। जब भी मैं आधी रात को सपना देखूंगा मैं अपने सपने में तुम्हारा नाम पुकारूंगा। अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में सीनियर सिस्टर को दिखाया जाता है, वो वहाँ पर उसकी बात सुन के गुस्सा रही होती है और तभी अपने ऊपर कंट्रोल करते हुए उससे कहती है, <laughs> ओह क्या ये सच है? तो फिर ठीक है, मुझे बताओ मेरा नाम क्या है? अपना ठरकी हीरो एक नंबर का बकचोद भी होता है दोस्तों, जिस कारण से वो बहाना बनाते हुए सीनियर सिस्टर से बोलता है, मैं हर समय बस आपका नाम सीनियर सिस्टर करके पुकारता हूँ। <laughs> जिसको सुनने के बाद में जो सीनियर सिस्टर होती है दोस्तों, वो बहुत ज्यादा गुस्सा रही होती है कि इस चूते को मेरा नाम भी नहीं मालूम है और मुझे पटाने की कोशिश कर रहा है। और तभी हमें दिखाया जाता है जो सीनियर सिस्टर होती हैं वो अपना एक ट्रैप उसके ऊपर फेंक देती है, मतलब दोस्तों उसको बोरे में डाल देती हैं और बोरे में डालने के बाद में उसको बोरे में बुरी तरह से लपेट के अपने कंधे पे उठाते हुए वापस जाते हुए कहती है, मेरा नाम शुई यीजुन है। और दोस्तों आप भी याद रखिएगा कि इसका नाम शुई यीजुन है। और उसके वहां से ये बताने के साथ में सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको दोबारा से वर्जिन सेट का पैलेस दिखाया जाता है। अपना हीरो वहां पे आने के बाद में धीरे से अपनी आंख को खोलते हुए कहता है, आह ये मैं कहाँ हूँ? अपने हीरो को जागते हुए देख के वहाँ पे जो लड़कियां होती हैं वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती हैं और अपना हीरो भी सामने इतने बड़े बड़े बलून देख के वो भी खुश हो जाता है। और तभी उन लड़कियों में से एक कहती है, तुरंत होली मेडन को बुलाओ और उनको बताओ कि अपनी सिस्टर जाग रही है। और राइट वाली लड़की अपने हीरो की तरफ देख के स्माइल करते हुए कहती है, अरे वाह आप जाग गई हैं, वैसे आपकी बॉडी कैसी है, क्या अब आपको ठीक लग रहा है? अपना हीरो उन लड़कियों की बात सुनने के बाद में शॉक्ड हो जाता है, घबरा जाता है, उसके वहाँ पसीने आ रहे होते हैं और तभी वो अपनी बॉडी की तरफ देखते हुए घबरा के कहता है, अरे ये क्या हो गया?
और दोस्तों देखने में पता चलता है अपने हीरो के वहाँ पे बलून आ गए होते हैं, जिस चीज को देखते हुए वो थोड़ा शॉक्ड हो जाता है। जब वो अपनी हालत को देखता है तो बहुत सारा घबराते हुए बगल लड़की से पूछता है, ये कौन सी जगह है और आपने मेरे साथ क्या किया है? अपने हीरो ने जैसे ये बात बोला होता है तभी दिखाते हैं हमको वहाँ पर लिंग हियांग आ जाती है और स्माइल करते हुए उससे कहती है, ये सब हमने आपको अपने सेक्ट में लाने के लिए किया है, क्योंकि हमारा सेक्ट केवल औरतों को ही अपने सेक्ट में आने की अनुमति देता है, इसलिए मुझे आपसे माफी मांगनी चाहिए। और ये कहने के बाद में वो अपने मन में इविल स्माइल देते हुए कहती है, <laughs> एक बार तुम मेरे हाथ लग जाओ लिनके, तुमने जो मेरा अपमान किया है उसका मैं तुमसे सौ गुना ज्यादा बदला लूंगी। जब लिंग हियांग इस चीज के बारे में सोच रही होती है, दूसरे साइड में अपने हीरो को दिखाया जाता है। दोस्तों वो अपने बगल में बैठी हुई खूबसूरत कन्या से अपनी ठरकपन दिखाते हुए उससे कहता है, वैसे आप नॉर्मली किस तरह की स्किन केयर को यूज करती हैं? मैं जानता हूँ कि एक ऐसा सोर्स है जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, अगर उस चीज को हम लोग एक साथ इस्तेमाल करें तो क्या होगा? <laughs> उसकी ये बात सुनने के बाद में वो जो लड़की होती है वो समझ नहीं पाती आखिरकार ये कहने का मतलब क्या है इसका, और तभी वो हंसते हुए कहती है, हाँ हाँ ठीक है, हम लोग साथ में करेंगे। लेकिन जैसा कि लिंग हियांग अपने हीरो के बारे में जानती है कि साला एक नंबर का ठरकी बाज है, जहाँ लौंडिया देखे नहीं कि बस गिर पड़ता है उसके बलून के ऊपर, तभी वो वहाँ पर उसको देखकर गुस्साते हुए कहती है, लिंके तुमने इस चीज को बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर लिया, आखिरकार तुम्हारा आत्मसम्मान कहाँ है? लिंग हियान की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो लिन के वहाँ पर अपने बलून को खूब अच्छे से एडजस्ट करते हुए लिंग हियान से कहता है, देखो हम सब अब बहनें हैं, भले ही मेरे पास छोटे छोटे बलून हैं तो भी मैं अपने बहनों के साइज से छोटा महसूस नहीं करती हूँ। <laughs> लिनके की ऐसी हरकत को देखने के बाद में लिंग हियान से अब रहा नहीं जाता, वो भी समझ जाती है कि साला एक नंबर का ठरकी है, इसके ऊपर कुछ भी इस्तेमाल करने से कोई फायदा नहीं है, इसको जेंडर से मतलब नहीं है, इसको सिर्फ बलून से मतलब है। और तभी वो गुस्से में उसको वहां से पकड़ती है और घसीटते हुए ले जाते हुए कहती है, चलो मेरे पीछे आओ तुम। फिर वहां से हमारा सीन शिफ्ट होके इविल घोस्ट वैली में आ जाता है दोस्तों, जो कि देखने में बहुत ज्यादा खतरनाक होती है और वहां पर एक बहुत बड़ा खोपड़ी जैसा पहाड़ होता है। हमें वहाँ के भूतों को दिखाया जाता है, जो वहाँ के भूत होते हैं किसी चीज को देखने के बाद में बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाते हैं, उनके पसीने आ रहे होते हैं। और तभी हमें दिखाया जाता है उन इविल घोस्ट ने अपने हीरो को देख लिया होता है, जहाँ पर उसको देखने के बाद में वो चिल्ला के पीछे भागते हुए कहते हैं, ये क्या है, इसको देखने से पहले मेरी आंखें अंधी क्यों नहीं हो गईं? क्योंकि दोस्तों जो घोस्ट होते हैं वो अपने हीरो के ओरिजिनल जेंडर को देख पा रहे होते हैं। घोस्ट की इस ऐसी हरकत को देखने के बाद में जो अपना हीरो होता है वो समझ नहीं पाता है आखिरकार यहाँ पर हो क्या रहा है। और तभी वो वहाँ पर उन घोस्ट की तरफ देखते हुए कहता है, क्या उनको मुझ पर मेरे बारे में कोई शक है? लेकिन मेरे पास ऐसा कोई सबूत नहीं है जो मैं उनको कुछ प्रूफ कर सकूं। अपने हीरो की ऐसी बात सुनने के बाद में जो लिंग हियांग होती है उसकी तरफ देखते हुए कहती है, ये तो सच में ग्रेट गोल्ड क्रो लियांग संत की नाइन यांग डिवाइन आर्ट है, क्या एक हजार साल की परेशानी सच में आप जैसे लोगों पर भी इफेक्ट करती है? उसकी ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो शॉक्ड हो जाता है और तभी लिंग हियांग की तरफ देखकर घूर के गुस्साते हुए कहता है, तो मुझे बताओ सचमुच मैं ही क्यों और तुम्हारे साथ में क्या प्रॉब्लम है?
अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में जो लिंग यांग होती है वो बहुत कोल्ड लुक देते हुए कहती है, हम्म, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मुझसे वर्जिन सेक्ट में एंटर करने में मदद मांगने का आपका क्या कारण है, लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि एक हजार साल की परेशानी से वर्जिन सेक्ट को बचाने में मदद करने के लिए मैं ऐसा कर रही हूँ। लिंग हियांग की बात सुनने के बाद में उसको समझ में नहीं आ रहा होता, साला एक हजार साल, एक हजार साल क्या चल रहा है ये। तभी वो वहाँ पर समझ नहीं पा रहा होता है, जिस कारण से वो उससे पूछ ही लेता है, अच्छा मुझे पहले ये बताओ साला एक हजार साल की प्रॉब्लम है क्या। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में जो लिंग ह्यांग होती है ऊपर आसमान की तरफ चांद को दिखाते हुए कहती है, वो देखो ऊपर, ये एक ऐसा दृश्य है जिसे केवल आप इविल घोस्ट वैले से ही उसके पहाड़ों के ऊपर से ही देखा जा सकता है। ऐसा कहा जाता है कि अंधकार जब पूरे सूरज को ढक लेगा तब एक ग्रेट डिजास्टर होगी जो उस समय के मॉर्टल वर्ल्ड में सोल्स के कई सेक्रीफाइस को खा जाएगी। लिंग ह्यांग की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसको इनकार करते हुए कहता है, हाँ, हाँ, अरे ये बस एक बकवास है, इस पे तुम भरोसा कैसे कर सकती हो। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में जो लिंग यांग होती है वो बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और तभी अपने हीरो की तरफ घूर के देखकर गुस्सा के कहती है, ये एक सीक्रेट है जो कि ईस्ट सेक्ट के लीडर ने तीन सोल को जलाकर उसकी गणना की थी और इस चीज का भी अनुमान लगाया गया है कि डिजास्टर से बचने का एकमात्र तरीका सेंट लिंगुओ के एलेक्सर का यूज करना है। लिंग ह्यांग की ये बात सुनने के बाद में अपने हीरो को दिखाते हैं, वो वहाँ पर बड़ा क्रीपी लुक देते हुए इविल स्माइल दे के कहता है, <laughs> क्योंकि तुम्हें मुझ पर निर्भर रहना है तो ऐसा है मेरे से बड़ा कायदे में बात करा करो, तुम्हारी ऐसा कहने की हिम्मत कैसे हुई, जल्दी मेरे घुटने टेको। <laughs> उसकी ये बात सुनने के बाद में जो लिंग यांग होती है वो बहुत ज्यादा गुस्सा रही होती है और साथ में ही कांप भी रही होती है। अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में जो लिंग हियांग होती है वो बहुत ज्यादा गुस्सा रही होती है और गुस्साते हुए मन में सोचती है, धत तेरे की, मैंने उसको ये चीज बताकर बहुत बड़ी गलती कर दी है, अब इस चीज से ये मेरा फायदा उठाएगा। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है टॉप मांगा एक्सप्लेन्स, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.